नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 30 मई रविवार शाम सवा पाँच बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि राज्य सरकार ने पहली लहर की तरह ही दूसरी लहर में भी कोविड का बेहतरीन प्रबंधन करते हुए देश भर में उदाहरण पेश किया है। उन्होंने कहा कि तीसरी लहर की आशंका को ध्यान में रखते हुए प्रदेश में ऑक्सीजन उत्पादन, वैक्सीनेशन और मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर की मास्टर प्लानिंग जल्द से जल्द की जाए। किसी भी स्तर पर कोई कमी नहीं रहे। स्वास्थ्य सुविधाओं को मजबूत करने के लिए राज्य सरकार समुचित वित्तीय संसाधन उपलब्ध कराएगी। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की 10वीं और 12वीं बोर्ड परीक्षाओं को लेकर शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा ने फिर बयान दिया है। उन्होंने कहा कि 1 जून के बाद मुख्यमंत्री अशोक गहलोत से इन परीक्षाओं को लेकर चर्चा करेंगे। उन्होंने कहा कि राजस्थान बोर्ड की 10वीं और 12वीं की परीक्षाओं से बच्चों का करियर जुड़ा रहता है, इसलिए सरकार परीक्षाएं कराने की पूरी मंशा रखती है। कोविड की वजह से अभी तत्काल परीक्षा कराने जैसी स्थिति नहीं है, इसलिए स्थिति सामान्य होने पर परीक्षाएं कराई जाएंगी। राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्र ने प्रदेशवासियों से तंबाकू से दूर रहने का आह्वान किया है। राज्यपाल ने विश्व तंबाकू निषेध दिवस के मौके पर यह आह्वान किया है। राज्यपाल ने कहा कि तंबाकू के स्वास्थ्य पर दुष्प्रभावों के प्रति जागरूकता लाने की जरूरत है। केंद्र सरकार द्वारा बीपीएल और जरूरतमंदों के लिए उज्ज्वला गैस योजना शुरू की गई थी, जो आज बंद होने की कगार पर दिखाई दे रही है। बढ़ती महंगाई, गैस के दामों में वृद्धि और सब्सिडी नहीं मिलने से गरीब लोग वापस लकड़ी के चूल्हों की ओर लौट रहे हैं। जोधपुर के पोकरण में प्रधानमंत्री की उज्ज्वला योजना की बुरी गत है। गरीब लोग लकड़ी के चूल्हे जलाने पर मजबूर हैं। जिन लोगों ने उज्ज्वला योजना के तहत कनेक्शन प्राप्त किए थे, उनमें से 80% लोग गैस सिलेंडर रिफिल ही नहीं करा रहे हैं। बारां जिले के सिसवाली, छबड़ा, छीपा बड़ौत, सारथल, अटरू, हरनावदा, शाहजी समेत कई कस्बों में हुई बारिश से मुख्य बाजार की सड़कें पानी से भर गई और मकानों के टीन छप्पर उड़ गए। लाइट के पोल टूटकर गिर गए तो पेड़ भी टूटकर जमीन पर गिर गए। वहीं पाठेड़ा गांव में खेत पर काम कर रहे किसान के ऊपर पेड़ टूटकर गिर गया। छह माह पहले स्वास्थ्य कारणों के चलते राजस्थान कांग्रेस मुख्यालय से हटाए गए तीन वरिष्ठ कर्मचारियों के परिजनों में से एक एक व्यक्ति को उनकी जगह प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय में नियुक्ति देने को लेकर प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने हरी झंडी दे दी है। इस बारे में डोटासरा ने ट्वीट करते हुए इसकी जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि कोरोना काल में तीन कर्मचारियों के स्वास्थ्य कारणों के चलते उन्हें हटाने के साथ ही उनके परिजनों को उनकी जगह नौकरी देने का आश्वासन दिया गया था। उसी आधार पर उन्हें नौकरी देने की प्रक्रिया शुरू की गई है। प्रतापगढ़ जिले में वन विभाग की ओर से जंगल में तेंदू पत्ता तोड़ने के दिए जाने वाले तेंदू पत्ता के ठेके से आय में इस बार चार गुना तक बढ़ोतरी हुई है।
जबकि गत दो वर्ष से लगातार कमी होती जा रही थी। इस बार बढ़ी तेंदू पत्ता की मांग के कारण ठेका भी तेरह करोड़ अट्ठासी लाख रुपए का हुआ है। इससे कोरोना काल में स्थानीय लोगों को रोजगार भी मिलेगा। विभागीय आंकड़ों के अनुसार गत दो वर्ष से आय कम हो रही है। इसका कारण तेंदू पत्ता की मांग में कमी होना बताया गया है। ऐसे में वन विभाग के राजस्व आय में कमी हो रही है। गत दो वर्ष से तेंदू पत्ता का उठाव नहीं होने से ये असर हो रहा है। वहीं इस वर्ष तेंदू पत्ता की मांग है, जिससे ठेका राशि अधिक बोली गई है। राजस्थान विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष गुलाबचंद कटारिया ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी टू के दूसरे कार्यकाल के दो साल पर संतोष जताते हुए कहा कि सरकार के जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 को समाप्त करना, तीन तलाक के खिलाफ कानून और नागरिकता संशोधन कानून बनाना और सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के बाद राम मंदिर का कार्य शुरू करवाना भी बड़ी उपलब्धियाँ हैं। कटारिया ने कहा कि कई योजनाओं से गरीबों, दलितों, पिछड़ों, युवाओं, महिलाओं के उत्थान की दिशा में मार्ग प्रशस्त किया। कोरोना वायरस से जूझते देशवासियों को बचाने में भी केंद्र की मोदी सरकार सफलतापूर्वक काम कर रही है। लॉकडाउन के बीच राज्य सरकार ने महात्मा गांधी नरेगा योजना के काम फिर से शुरू करने के आदेश के साथ ही उदयपुर जिले में भी पिछले दिनों कार्य शुरू हो गए हैं। गुरुवार की बात करें तो उदयपुर जिले के 20 ब्लॉक में तीन हजार चौहत्तर कार्यों पर 9,305 श्रमिक कार्य कर रहे थे। धीरे धीरे कार्य व श्रमिक बढ़ाए जा रहे हैं। बीकानेर मंडल भी अब विद्युत रेलगाड़ियों की दौड़ में शामिल हो चुका है। शनिवार को बीकानेर मंडल के 200 किलोमीटर लंबे रेवाड़ी चूरू खंड में विद्युत मालगाड़ी दौड़ाकर रेलवे ने एक और उपलब्धि हासिल कर ली है। मार्च में रेल संरक्षा आयुक्त पश्चिम परिमंडल ने सादुलपुर चूरू खंड में विद्युतीकरण कार्यों का गहन निरीक्षण कर इस खंड में विद्युत गाड़ियों के संचालन की अनुमति दे दी थी। संरक्षा आयुक्त ने निरीक्षण के दौरान निर्देशित कार्य सुधारों की अनुपालना सुनिश्चित करने के बाद शनिवार को बीकानेर मंडल ने इस खंड में पहली विद्युत मालगाड़ी का संचालन किया। ये गाड़ी दोपहर एक बजे रेवाड़ी स्टेशन से रवाना हुई और चार बजे चूरू स्टेशन पर पहुंची। इस गाड़ी को मंडल के टीआरडी विभाग के अधिकारी व सुपरवाइजर ने एस्कॉर्ट किया था। इस गाड़ी के संचालन के साथ ही रेवाड़ी चूरू खंड में विद्युत गाड़ियों के संचालन का रास्ता साफ हो गया है। शेखावाटी सहित राजस्थान भर में आंधी व बरसात का दौर फिलहाल चार दिन और जारी रहेगा। पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने की वजह से मौसम में ये बदलाव रहेगा। मौसम विज्ञान केंद्र जयपुर के अनुसार रविवार को प्रदेश के सीकर, झुंझुनू, बीकानेर, जोधपुर और जैसलमेर के कुछ इलाकों में जहां जहां लू चलने की आशंका है, वहीं सीकर, झुंझुनू, जयपुर, अलवर, दौसा, भरतपुर, धौलपुर, करौली व सवाई माधोपुर, बीकानेर, चूरू, हनुमानगढ़, जैसलमेर, नागौर और गंगानगर जिलों में कहीं-कहीं पर मेघ गर्जन और 40 से 50 किलोमीटर की रफ्तार से हवाओं के साथ हल्की बरसात हो सकती है।
सीडब्ल्यूसी सदस्य एवं पूर्व सांसद रघुवीर सिंह मीणा ने केंद्र सरकार के दो वर्ष के कार्यकाल पर कहा है कि सरकार देश को दिशाहीन तरीके से चला रही है। दुनिया में जो साख कांग्रेस शासन में थी उसे मिट्टी में मिला दिया है। मोदी टू के दूसरे साल पर उन्होंने कहा कि 27 जनवरी 2020 को भारत में कोरोना का पहला केस केरल में आया था। उसके बाद देश में ये महामारी फैलती गई। उसके उपचार में प्रधानमंत्री ने कई प्रयोग किए। कोरोना की दूसरी लहर को रोकने के लिए देश में तैयारी करनी चाहिए थी, लेकिन दिशाहीन प्रधानमंत्री चुनाव व बड़ी सभाओं में व्यस्त रहे। जोधपुर में आजीवन कारावास की सजा झेल रहे आसाराम के स्वास्थ्य संबंधी तमाम रिकॉर्ड उनके बेटे नारायण साई को उपलब्ध करवाए जाने के आदेश राजस्थान उच्च न्यायालय ने दिए। वास्तव में साई ने अपने पिता के आयुर्वेदिक इलाज की अनुमति के लिए एक रिट याचिका दाखिल की थी, जिस पर हाईकोर्ट के जस्टिस अरुण भंसाली की एकल बेंच ने यह आदेश संबंधित जेल प्रशासन को जारी करते हुए कहा कि दो दिनों के भीतर आसाराम के सभी मेडिकल रिकॉर्ड उपलब्ध करवाए जाएं। अब इस मामले में अगली सुनवाई के लिए सात जून की तारीख तय की गई है। जोधपुर में कोरोना संक्रमण के दौरान संभाग के सबसे बड़े एमडीएम अस्पताल में कर्मचारियों द्वारा कोरोना संक्रमित मरीजों की जिंदगी के साथ खिलवाड़ करने का सनसनीखेज मामला सामने आया है। एमडीएम अस्पताल स्थित कोरोना विंग में तैनात चौदह नर्सिंग कर्मियों ने 240 रेमडेसिविर इंजेक्शन का घोटाला कर लिया। कोरोना विंग में तैनात कुल 22 नर्सिंग कर्मियों की जांच में 14 नर्सिंग कर्मी दोषी पाए गए हैं। बीकानेर जिले के ग्रामीण क्षेत्रों में चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सुविधाओं की स्थिति बदहाल है। एनआरएचएम सहित कई अन्य योजनाओं के संचालित होने के बाद भी ग्रामीणों को विशेषज्ञ चिकित्सकीय सेवाओं का लाभ नहीं मिल रहा है। ग्रामीण क्षेत्रों में संचालित हो रहे सब सेंटर और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र तो दूर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों पर भी मरीजों का पुख्ता चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सेवाओं का लाभ नहीं मिल रहा है। जनरल सर्जरी तक के लिए ग्रामीणों को 50 से 100 किलोमीटर चलकर बीकानेर शहर आना पड़ रहा है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ। SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।